सो गाइस कल रिचार्लिसन ने कितने गोल करे? दो। और कल की वीडियो में आपको बताया क्या गया था, आपको इन तीन में अपने सीवीसी रोटेट करने हैं। तो गाइस जिसने यहाँ पे अपने रोटेट करके अपनी ग्रैंड लीग बनाई होंगी वो यहाँ पर को विन हो चुका होगा। और गाइस यहाँ पर को हमने टेलीग्राम में भी अपनी टीम प्रोवाइड कराई थी ग्रैंड लीग की, जहाँ पर को कैप्टन हमारे थे रिचार्लिसन और वाइस कैप्टन थे विंसे जूनियर। तो hello guys, welcome back to our YouTube channel Khel Station. तो दोस्तों आज का हम यहाँ पे मैच कवर करने जा रहे हैं हमारा नीदरलैंड वर्सेस इक्वाडोर। तो गाइस आपको यहाँ prediction में आपको बताऊंगा हमारे ऐसे कौन से जो गोल स्कोर है वो रह सकते हैं, तो उसके सभी के लिए आपको पूरा वीडियो के एंड तक बने रहना है। ट्रेलर मैंने आपको दिखा दिया, बाकी जो हमारी टीम्स आएंगी ओपन टीम्स वो आएंगी आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन comment से भी आप वहाँ पर जुड़ सकते हैं। तो अब बात करते हैं सबसे पहले हमारी आज की fifa रैंकिंग के बारे में। तो नीदरलैंड का अगर आप यहाँ पे रैंकिंग देखते हो तो गाइस आठ है, और ये समझो जो दस तक रैंकिंग होती है ना यहाँ पे काफ़ी शानदार होती है। और फिर गाइस एक अंदाज़ा आप ये भी लगा सकते हो जिसकी यहाँ पे रैंकिंग अच्छी है वो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग है, तो जाहिर सी बात है। लेकिन अभी हमने जब कल वीडियो में बात करी थी तो मैंने आपको एक पॉइंट बताया था, वो बताया था मैंने कौन सा, जो हमारी एशियन टीम्स है ना वो यहाँ पर को थोड़ा सा अच्छा परफॉर्म करके जा रही हैं। अगर बात करें घाना की, जो पोर्टुगाल वर्सेस घाना वाला मैच हुआ था, वहाँ पर को भले ही पोर्टुगाल ने तीन गोल करे, लेकिन गाइस जवाब भी हमले में वहाँ पे घाना ने भी दो गोल स्कोर करे हैं, ठीक है। फिर उससे अगर आप पहला मैच देखते हैं तो जो हमारा उरुग्वे वर्सेस वाला हुआ था, ठीक है, वहाँ पर को जीरो जीरो ड्रॉ, जहाँ पर को एक डार्विन नूनेज जैसा एक लिवरपूल का स्ट्राइकर था और लुइस सुआरेज जैसा एक्सपीरियंस प्लेयर, तो बस वहाँ पर को उनसे गोल नहीं हुए। तो इसका मतलब क्या है, जो हमारी जो अभी पहले मैच की जो साढ़े तीन बजे वाले मैचेस की जो prediction है वहाँ पे काफ़ी हद तक सही जा रही है। और जो पहला मैच हुआ था साढ़े तीन बजे उसमें बस वन जीरो हुआ, तो मतलब वहाँ पर जो आपके स्टार्टिंग वाले मैच है ना, जैसे आप बात करते हैं जो अर्ली किक ऑफ है साढ़े तीन वाला, तो वहाँ पर कोई एक लो स्कोरिंग मैच देखने को मिलेगा। और लो स्कोरिंग देखो क्या होगा, जो एशियन टीम है ना वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा डिफेंसिव खेलेंगी, मतलब जो एशियन टीम्स को क्लाइमेट यहाँ पे थोड़ा सा फेवर कर रहा है, इसी वजह से यहाँ पर उनको फ़ायदा मिल रहा है, ठीक है। अब बात करते हैं हमारे आज के मैच की, तो सबसे पहले देखते हैं लाइनअप्स। तो लास्ट मैच जो नीदरलैंड का गया था ना वो इतना खास गया नहीं था। अगर बात करते हैं उनके प्लेयर्स की लास्ट मैच के, तो गाइज उन्होंने यहाँ पर को सेनेगल के खिलाफ में दो गोल मारे थे, लेकिन फिर भी उन्होंने देखो वहाँ पे प्लेयर कौन नहीं था। अगर आप लाइनअप देखते हैं तो वहाँ पे जो मेम्फिस डेपाई थे ना वो यहाँ पर मेन प्लेयर नहीं थे। गापको की अगर बात करूँ वो हमारे एज अ वाइस कैप्टन थे लास्ट मैच में, लेकिन आज आपको दिख जाएंगे यहाँ पे मेम्फिस डेपाई, काफ़ी यहाँ पे अच्छे प्लेयर हैं। और जो एक गोल यहाँ पे मारा था वो मारा था एक सब्स्टिट्यूट प्लेयर ने, वो यहाँ पे डेवी क्लासिन थे। तो अगर आप एक बार फॉर्म देखते हैं तो इस बेल्जियम के खिलाफ में इन्होंने वन जीरो का एक क्लीन शीट रखा है, पोलैंड के खिलाफ में वन जीरो का सॉरी टू जीरो का क्लीन शीट रखा है। वेल्स से यहाँ पे जो आपको वहाँ पे वेल्स में दिख जाएंगे गैरेथ बेले, ठीक है, वहाँ पर इन्होंने थ्री टू से यहाँ पे विन करा है। बाकी अगर आप देखते हैं फिर वेल्स को एक बार और हराया है। और बेल्जियम को देखो बेल्जियम ना क्या टीम है, आपको मैं बताऊँ, मैं फोकस क्यों कर रहा हूँ बेल्जियम की, आप एक रैंकिंग देखो, रैंक दो, और चलो एक बार हारा है मान लेते हैं कि एक लक खराब हुआ या कुछ हुआ, लेकिन गाइस इनको दो दो बार यहाँ पे हराना, ठीक है, ये कम बड़ी बात नहीं है। तो इसलिए जो हमारी नीदरलैंड है ना काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम है और यहाँ पे काफ़ी अच्छा परफॉर्म करके जा सकती है।
अब यहाँ पे देखो मैं जो लेट नाइट वाले मैचेस है ना, जैसे कल मैंने ब्राज़ील वाला मैच किया था और मैंने आपको बोला था वहाँ पर आपको अपसेट देखने को नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि वहाँ पे जो यूरोपियन कंट्रीज है उनको थोड़ा सा क्लाइमेटिक चेंज आ जाता है, वहाँ पे मौसम थोड़ा ठंडा हो जाता है। अभी जो ये मैच है ये है आपका देखो साढ़े नौ बजे, ठीक है, आज है साढ़े नौ बजे। और इस मैच में क्या होगा, जो यूरोपियन कंट्रीज हैं, जो नीदरलैंड है ना, वहाँ पर को उतना ज़्यादा ये फेस नहीं करेंगे क्लाइमेटिक कंडीशन को। अब बात करते हैं हमारे लाइनअप्स की, तो आपको यहाँ पे दिख जाएंगे मेम्फिस डेपाई, स्टीव बर्गविन और कोडी गापको। तो ये होंगे हमारे एज अ प्रोबल गोल स्कोरर हमारे आज के मैच के लिए। और अगर यहाँ से फिर बात करेंगे सामने वाली टीम की, तो सामने आप देख सकते हैं एस्ट्राडा हैं जो कि इनके गोल स्कोरर हैं, एक टॉप मोस्ट हैं। एनर वैलेंसिया जो यहाँ पर को काफ़ी अच्छे यहाँ पे पेनल्टी भी लेते हैं और लास्ट मैच उन्होंने गोल भी स्कोर किया था। लेकिन गाइस आज इनके लिए आसान नहीं होने वाला। सबसे पहले इनके है गोलकीपर एडनन नोपर्टे, काफ़ी शानदार फॉर्म में चले। फिर उसके बाद आपको दिख जाएंगे सेंटर बैक में वर्जिल विंडिजिक। गाइस ये बंदा खेलता है पता है कहाँ के लिए, ये खेलता है लिवरपूल के लिए, और जो लिवरपूल का डिफेंस है काफ़ी शानदार है। फिर यहाँ पे नेथन एके दिख जाएंगे, मैट डी लाइट और यहाँ पे आपको दिख जाएंगे डी ब्लाइंड। तो ये जो आपके पास डिफेंडर आपको दिखाई दे रहे हैं ना, ये मतलब ऐसे पे हैं जो एक अटैकिंग भी कर लेते हैं और वहाँ पर जो डिफेंसिव वाइज है ना वो इनका काफ़ी एक शानदार है। तो मतलब इतना ज़्यादा आसान तो नहीं होने वाला आज इक्वाडोर के लिए यहाँ पे गोल स्कोर करना। फिर अगर बात करूँ यहाँ पे डैनियल डम्फ्रीज की, तो गाइस ये आपको थोड़ा अटैकिंग खेलते हुए दिखेंगे यहाँ पर इस तरीके से बॉल को आगे लाते हुए, और यहाँ पे मेम्फिस डेपाई को एक बॉल यहाँ पे पास करते हुए दिख जाएंगे। फिर यहाँ से बात करते हैं बर्गुस की, वैसे पेनल्टीज भी लेते हैं, लेकिन आज यहाँ पे डेपाई खेल रहे हैं तो उस केस में पेनल्टीज पे नहीं रहेंगे। फ्रैंक डी जोंग की बात करूँगा तो वही देखो ये काफ़ी एक शानदार प्लेयर है और पासिंग, इंटरसेप्शन, टैकल ये सारे काम यहाँ पर वो करता है। तो इसका ये मेन काम रहेगा कि जो फॉरवर्ड आगे को जाएगा उसको यहाँ पर रोक के रखना, उससे बॉलों को छीनना और फिर वहाँ पे आगे फॉरवर्ड को देना। तो इसका काम रहेगा एक रीसप्लाई का आप कह सकते हैं ऐसा। फिर यहाँ से बात करते हैं इक्वाडोर की, तो आपको यहाँ पे दिख जाएंगे एस्ट्राडा, एनर वैलेंसिया, इनके दो स्ट्राइकर हैं। बाकी आप देख सकते हैं पीछे जो काइसाडो और जो मेंडेज हैं, इन्होंने लास्ट मैच एक मिडफील्ड में काफ़ी अच्छा काम करा था। बाकी जो इनका डिफेंस लाइन है वो भी काफ़ी अच्छा दिखा था लास्ट मैच में। लेकिन यह है कि आखिर अगर रोक भी पाएंगे तो नीदरलैंड को कब तक रोक पाएंगे, जब बेल्जियम इनको चार गोल करने से नहीं रोक पाई तो गाइस इक्वाडोर तो फिर भी एक यहाँ पे रैंक फोर्टी फोर की एक टीम है। तो मेरे को लगता है यहाँ पे आराम से दो तीन गोल आपको आराम से दिख सकते हैं, जहाँ पर को एक गोल यहाँ पे मेम्फिस डेपाई का मैं आपको ऐसा थोड़ा कंफर्म बोल सकता हूँ, और एक यहाँ पे गॉडी कैपको का। बाकी एक गोल यहाँ पे रिलाई करेगा कि यहाँ पे स्टेगो बर्जुन है, या फिर अगर कोई हमारे पास सब्स्टिट्यूट में प्लेयर आपको दिख जाएंगे तो गाइस वो यहाँ पर गोल सकते हैं। वैलेंसिया थोड़ा सा ना एक डाउटफुल भी होंगे, लास्ट मैच में उनको कुछ इंजरी हुई थी, ठीक है। अब यहाँ से बात करते हैं हमारे कुछ स्टैट्स की, तो गाइस ये है नीदरलैंड के स्टैट। गोल स्कोरिंग में आप देख सकते हैं Memphis Depay, Davy Klaassen, Luuk de Jong, Donyell Malen, ये तो आपको नहीं दिखेंगे यहाँ पर कोई, ये डैनी क्लासिन आपको ऐसा सब्स्टिट्यूट में दिख सकता है। अगर नीदरलैंड चाहता है कि एक मोर अटैकिंग खेला तो यहाँ पे क्लासिन को बुलाया जा सकता है, और ये दो आपको अब यहाँ पे नहीं दिखेंगे। वजनडम इनका भी अभी कुछ यहाँ पे रोल नहीं है। फिर आपको कॉडी गैप को दिख जाएंगे। गाइस ये स्टेट है वर्ल्ड कप क्वालिफायर के। विंडीज की बात करूँ, एक काफ़ी लंबा प्लेयर है और आपको मैं बताया डिफेंडर गोल कौन सा कर पाता है सेट पीस से, ठीक है। एक जॉर्डी अल्बा उसका अलग केस है, जो सेंटर बैक होता है उसका अलग केस होता है। अब बात करते हैं यहाँ पे असिस्ट की, तो असिस्ट में देख सकते हैं, फिर यहाँ पे मेम्फिस डेपाई का अलग नाम है, छः असिस्ट है इनके नाम पे। तो जो इनका गोल में कंट्रीब्यूशन रहता है ना काफ़ी एक शानदार है। डेविड ग्लास इनके चार असिस्ट हैं यहाँ पे, बर्गुस के दो असिस्ट हैं, बाकी वीरेंडाल जो इनके डिफेंडर हैं उनके यहाँ पे दो असिस्ट हैं, गैप को गए यहाँ पे एक असिस्ट आपको दिख जाएगा। पेनल्टीज की बात करूँगा तो गाइस पेनल्टीज पे यहाँ पे रहेंगे डेपाई, जो छः पेनल्टीज में चार इन्होंने अटैम्प्ट करी हैं। तो पता है एक सिनेरियो ये बनता है, अब यहाँ पे सोच लो अगर डेपाई यहाँ पे पेनल्टी मिस करता है तो सामने वाले का ना ओपोनेंट को भी आप एज आ गोलकीपर, जो उनका गोलकीपर है तो उसका कैप्टन लेके जा सकते हो, वो मैं भी आपको कॉम्बिनेशन बताऊंगा, ठीक है। तो अब हम चलते हैं सीधा अपने कॉम्बिनेशन की तरफ में। उससे पहले एक बार इक्वाडोर के हम देख लेते हैं स्टैट्स क्या हैं। गोल स्कोर आप देखेंगे एस्ट्राडा इनके टॉप मोस्ट अभी तक यहाँ पे रहे हैं, फॉर्म यहाँ पे काफ़ी शानदार चल रहा है। एनर वेलेंसिया की बात करूँ चार गोल उन्होंने यहाँ पे करे हैं, प्लाटा के यहाँ पे तीन गोल हैं, फेलिक्स टॉरेस के दो, एस्तुपिनियान के यहाँ पे दो गोल हैं, काइसाडो के दो हैं, और यहाँ पे इनके देख सकते हो जो हिन का पे इनके सेंटर बैक हैं वो इनके यहाँ पे एक गोल यहाँ पे था। असिस्ट की बात करूँ काइसाडो यहाँ पे काफ़ी अच्छे आपको दिख जाएंगे पोजीशन पे, एस्ट्राडा के यहाँ पे दो असिस्ट आपको दिख जाएंगे। पेनल्टीज की अगर बात करें तो गाइस यहाँ पे ग्रूजो, काइसाडो, वेलेंसिया ये तीन होंगे, जो हमारी प्रायोरिटी रहेगी वो रहेगी यहाँ पे एनआर वेलेंसिया के साथ में, टीम के कप्तान भी हैं तो यहाँ पर मोस्ट प्रॉब्ली पेनल्टीज वही लेंगे। तो गाइस ये जो मेरा कॉम्बिनेशन है यहाँ पर को मैं एज अ दो गोल स्कोरर लेके जा रहा हूँ, डेपाई और गापको, और एक मैं यहाँ पे प्रिडिक्ट कर रहा हूँ कि इक्वाडोर अगर एक गोल मार भी देता, लेकिन गाइस इस मॉलिंग में ना हमको ये कॉम्बिनेशन बनाना पड़ेगा, हम इस कॉलिंग में ज़्यादा रिस्क नहीं ले सकते। तो उस हिसाब से हम देखो हमारे किसको करेंगे कैप्टन, एज अ डेपाई को करेंगे कैप्टन। अभी देखो डेपाई का ना सिलेक्शन बिल्कुल ख़त्म है, अब जब ये वीडियो यहाँ पे लोग देखेंगे उसके बाद इसका सिलेक्शन बढ़ जाएगा, तो ये जरूर देखना, ठीक है। अब यहाँ से बात करूँ वाइस कैप्टन की तो अभी आप गैपको को कर सकते हैं, लेकिन अभी ये तो हम देखो स्टैटिकल एक बार बना लिया, ठीक है। हमको पता है डेपा यहाँ पे एक मोस्ट गोल स्कोरर है और गापको ने अभी रिसेंट फॉर्म यहाँ पे अच्छा चल रहा है, लेकिन अगर आप यहाँ पे ट्रेंड देखोगे ना तो यहाँ पे जीरो का ट्रेंड चल रहा है। तो आप जीरो के ट्रेंड में आपको करना क्या है, आप यहाँ पे ब्लाइंड को एज अ वाइस कैप्टन लेके जा सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे गैपको को तो सब यहाँ पे वाइस कैप्टन करेंगे ही करेंगे। अब गाइस देखो आपको अगर फैंटेसी में जीतना है ना तो आपको थोड़े रिस्क लेने पड़ेंगे। अब एक यहाँ पे देखो कैलकुलेशन लगाओ, गैप को अगर यहाँ पे गोल स्कोर करेगा तो चालीस पॉइंट देगा, बाकी उससे ज़्यादा कोई पॉइंट नहीं देगा, पासिंग वगैरह उतनी ज़्यादा नहीं करेगा। लेकिन अगर ब्लाइंड की बात करूं, अगर उसने असिस्ट वहाँ पे दे दिया, क्योंकि देखो एडवांस पोजीशन पे चांसेस पूरे पूरे हैं उसके असिस्ट के, ठीक है, वहाँ पे अगर असिस्ट दे दिया बीस पॉइंट वो हो गए, प्लस क्लीन शीट अगर वो रख लेता है वहाँ पे बीस पॉइंट, चालीस पॉइंट उसने ऐसे ही दे दिए। बाकी भागते भूगते पासिंग इंटरसेप्शन टैकल के गए जो दुनिया भर के दस से बीस पॉइंट आराम से दे के चले जाएगा, मतलब पचास पॉइंट आप उसके मान के चलो, और फिर आपको वहाँ पे वाइस कैप्टन, तो इस वजह से आपका वहाँ पे अच्छे से विन हो सकता है, ठीक है। तो इसको आप थोड़ा लेके चलना अगर आप थोड़ा रिस्क लेके जाना चाहते हो, अगर आप सेफ जाना चाहते हो तो गाइस गैप को हमारे लिए काफ़ी अच्छी आपके पिक होने वाली है, ठीक है। तो ये हमारा बन गया स्मॉल कॉम्बिनेशन। अब बात करते हैं ग्रैंड लीग की। देखो पुराना ऐसा है, वीडियो को पूरा एंड तक देखा करो। कभी कभी यहाँ पर को जब मैं टीम बनाता हूँ ना तो स्क्रीनशॉट लेके फिर वहाँ पे दस मिनट बचते तो वहाँ पे मैं शेयर नहीं कर पाता हूँ टीम, तो इसलिए आपको मैं बोलता हूँ वीडियो को पूरा देखा करो।
और वहाँ पे गाइस देखो ग्रैंड लीग आएगी। अब बात करते हैं यहाँ से, सबसे पहले हम बनाएंगे नीदरलैंड का वन जीरो कॉम्बिनेशन। वन जीरो आपको मैंने क्या बताया, चार आपको लेके जाने हैं डिफेंडर, किसके, जो इस टीम को आप सोच रहे हो कि ये हमारा वन जीरो रखेगी। अब एक प्लेयर आप वहाँ के किसके लेके जाओगे, सामने वाली टीम का जो सेंटर बैक होगा, फिर इन कैपे को लेके जाते हैं, और एक डिफेंडर आप लेके जाओ नपोटे का, ठीक है। तो ये बनेगा हमारा कॉम्बिनेशन, जहाँ पर को हमने चार गोल को यहाँ पे ले लिए, चार डिफेंडर और एक गोलकीपर। अब एक आपको ऐसा प्लेयर लेना है जो आपको असिस्ट दे के चला जाए। अब आप किससे उम्मीद करते हो, गापको। अगर देखो क्लासिन यहाँ पे खेलेंगे तो क्लासिन को आपको लेके चले जाना है, अगर नहीं खेलेंगे तो उस केस में फ्रेंकी डिजोंग, क्योंकि जो डिजोंग है ना ये आपको काफ़ी एक पासिंग के पॉइंट देके जा चले जाएगा। फिर यहाँ पे काइसाडो प्लाटा और एक यहाँ पे लेके चले जाओ मेंडेज। मेंडेज ने काफ़ी अच्छा काम करा था लास्ट मैच में। अब जो कैप्टनसी आप लेके जाओगे वो डेपाई और वाइस कैप्टनसी ब्लाइंड, ठीक है। यहाँ पे देखो उसका विंडीज का सिलेक्शन काफ़ी ज़्यादा हाई है, वो इसलिए हाई है क्योंकि यहाँ पे गोल स्कोर करता है। तो उसका ही मैं आपको बताऊंगा कॉम्बिनेशन कब बनाना है। तो अभी हम फिलहाल वन जीरो बना रहे हैं, तो वन जीरो में हमने पहले सोचा कि यहाँ पे डेपाई हमारा गोल करेगा, ठीक है। अब हम यहाँ पे देखो सेकंड कॉम्बिनेशन बनाएंगे, तो सेकंड में हमको करना क्या है, अब हमको ये लग रहा है कि डेपाई यहाँ पे गोल नहीं कर रहा है। अब यहाँ पे गोल कौन करेगा, गापको करेगा, तो सीधा सा हमको कैप्टन कर देना गापको को, और वाइस कैप्टन इस बार थोड़ा सा घुमा देंगे, इस बार हम कर देंगे डी लाइट को। डी लाइट भी यहाँ पे आपको दिख जाएगा दूसरी पोजीशन पे लेफ्ट फ्लैंक पे, ठीक है। तो अब इसको यहाँ पे आपको एज अ सेव कर देना है। अब बात करूँ मैं यहाँ से टू जीरो की, तो टू जीरो में आपको करेंगे या नपोटे को हटा देंगे, ग्लैंडिस को ले लेंगे यहाँ पर को, और फिर यहाँ पे देखो मेंडिस को हटा के आप यहाँ पे किसको लेके जाएंगे, एक हमको गोल को लेके जाना है डेपाई को। अब आपको गोल इसमें सी you see किसको करना है, डेपाई आपको करेंगे। फिर यहाँ पर अगर क्लासिन खेलेंगे तो आप क्लासिन को यहाँ पे लेके जा सकते हैं। तो गाइस कुछ इस तरीके से आप हमारे बनेंगे कॉम्बिनेशन। अब यहाँ पे मैं जब मैंने बताया था विंडीज अगर आपको ऐसा लगता है गोल स्कोर करेगा तो यहाँ पे कैप्टन विंडीज को कर देना, आके को या डी ब्लाइंड को यहाँ पे वाइस कैप्टन कर देना, तो वो बन जाएगा हमारे कॉम्बिनेशन जहाँ पर विंडीज का हमारा गोल स्कोर करके जा रहा है। तो ये बनेंगे हमारे कुछ कॉम्बिनेशन। और गाइस ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो गाइस हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और गाइस जो हमारी ओपन टीम्स आएंगी वो आएंगे टेलीग्राम चैनल पर, तो वहाँ पर को जुड़ना मत भूलना। लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन comment में भी।